इससे पहले हमने बात की थी कि जिन प्लांट में हमने नौचिंग और बेंडिंग नहीं की थी उसके रिजर्ट्स देखे थे हमने किसी ने मुझे वीडियो पे कमेंट किया था कि जब हम लोग बेंडिंग करते हैं तो प्लांट में कोई ग्रोथ का इशू दो नहीं आता ऐसा क आपका यह होता है कि आपकी जो ब्रांच है वो जादा भागती ही नहीं है क्योंकि सेफ फ्लो है जो वो सब में डिवाइड हो जाता है इसमें जब आपका सेफ फ्लो डिवाइड हो गया तो उस वज़ए से आपकी ब्रांच है जो वो जादा भागे ही नहीं अगर हम इसको बेंड नहीं करते हैं यह ब्रांच इसको सीधा रहने देते हैं तो इसकी जो यह आईज है यह ज़्यादा भाग नहीं थी वह competition करती है फिर center leader से इसलिए इसको बेंड कर देते हैं जिस वज़ा से इसकी सारी आईज है जो sprout हो जाती है अगर हम बेंड नहीं करते हैं तो मुश्कील से इसकी तीन चार आईज है जो वह इस प्राउट होती है ज्यादा से ज़्यादा है विडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब मिलते हैं एक्स वीडियो में तब तक के लिए धनेवाद